नमस्कार साथियों, और हम लोग September महीने का जो योजना है वो पूरा योजना को हम लोग देखेंगे, संपूर्ण योजना सार को देखेंगे। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में जो छपा है उसको पूरे अच्छे तरीके से इसको देखेंगे, कंपाइल करके देखेंगे। तो सबसे पहले जो मैं बता दूँ कि ये जो योजना है उसमें पूर्वोत्तर के बारे में पूरी जानकारी दी गई है। पूर्वोत्तर पूरा लगभग कवर किया गया है। इसका परिचय देखें तो पूर्वोत्तर क्षेत्र में प्रशासन, पूर्वोत्तर भारत के लिए संस्थागत सहायता, मिजोरम परिचय, संस्कृति और धर्म, मिजो विद्रोह 1966 से लेकर 1966 तक, 1966 से लेकर 1986 तक जो भारत सरकार के विरुद्ध किया गया था उसके बारे में थोड़ी जानकारी है। मिजोरम मूल मापदंड को बताया गया है। अल्पसंख्यक और पिछड़े इलाके, इसके बारे में जानकारी मिलती है। मिजोरम की अर्थव्यवस्था कैसी है, कृषि कैसी है, मिजोरम की खूबियाँ, कलादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट परिवहन के बारे में जानकारी मिलती है। ये जो परियोजना चल रही है के M M T T P के बारे में। और फिर इसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट चैप्टर को देखेंगे उसमें है संस्कृति के माध्यम से विकास के बारे में है, परिचय होगा, सांस्कृतिक संबंध और समृद्ध खजाना, पूर्वोत्तर भारत का वृद्धि संचालक। और फिर नेक्स्ट चैप्टर है पूर्वोत्तर क्षेत्र में कृषि, इसका परिचय होगा। फिर हम लोग कुछ प्रमुख बिंदु को देखेंगे। पूर्व फिर पूर्वोत्तर क्षेत्र का कायाकल्प, इसकी इस योजना को देखेंगे। पूर्वोत्तर क्षेत्र में बागवानी और पशुपालन क्षेत्र, इसको भी देखेंगे। और फिर दीर्घावधि शांति और विकास, इस चैप्टर पे आएंगे। और पूर्वोत्तर क्रियान्वयन एजेंसी को देखेंगे, खूबियाँ देखेंगे, खामियाँ देखेंगे और अवसर देखेंगे। फिर पूर्वोत्तर में शिक्षा को देखेंगे, ये सेपरेट चैप्टर है। फिर अनुवाद देखेंगे, विश्व को समझ समझने का एक माध्यम। फिर सुरों की मधुर विविधता, जिसमें असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, इस सब के बारे में हम लोग जो है पर्याप्त रूप से जानकारी को देखेंगे। फिर बात करते हैं पूर्वोत्तर भारत में सिनेमा की, जैसे असम में सिनेमा का क्या स्वरूप था, मणिपुर में क्या हुआ, मेघालय में क्या हुआ, अरुणाचल प्रदेश में क्या हुआ, मिजोरम में, नागालैंड में, त्रिपुरा में और सिक्किम में। फिर हम लोग देखते हैं कपड़े और डिजाइन। कपड़े और डिजाइन के बारे में देखेंगे कि जैसे नेक्टर, पूर्वोत्तर भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी का मजबूत आधार। फिर देखेंगे पश्चिम, हरित सामग्री, पहली वाली बांस आधारित प्रौद्योगिकियां, रोजगार जुटाने के लिए प्रौद्योगिकी समाधानों की योजनाएं, मानव रहित फिक्स्ड फिक्स्ड विंग माइक्रो हवाई वाहन। फिर देखेंगे बांस आजीविका का महत्वपूर्ण संसाधन, इसको भी देखेंगे, वो क्षेत्र बांस के लिए मशहूर है। परिचय देखेंगे भारत में बांस उद्योग के तहत वृद्धि के कारक, इसको भी हम लोग यहीं पे योजना में ही देखेंगे। देखिए इसके बाद जो है खेतों में तेज़ी से आगे बढ़ता पूर्वोत्तर, इस चैप्टर को लेंगे और परिचय को देखेंगे। मिजोरम में खेलों को उद्योगों का दर्जा मिल चुका है। 143 खेलो इंडिया केंद्र खोलने का फैसला लिया गया है और पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय जो है वो उस एरिया में बनेगा, मिजोरम में बनेगा। तो चलिए अब बुक के माध्यम से इन चीज़ों को अच्छे से देखते हैं। ये सारे टॉपिक जो है हम कवर करेंगे। अगर ये ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा तो इसको दो पार्ट में कर देंगे। चलिए पूर्वोत्तर परिचय में हम लोग थे तो देखते हैं। पूर्वोत्तर राज्यों में कई तरह की खूबियाँ मौजूद हैं। उपजाऊ जमीन, प्रचुर जल संसाधन, हरियाली और जंगल, वर्षा व्यापक, जैव विविधता, वनस्पति व जीव और सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, जातीय तथा सांस्कृतिक विविधता का अद्भुत संगम है। पूर्वोत्तर में आठ राज्य अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा है। देखिए सिक्किम को मिला के वो आठ बहनें होती है, वैसे मूल रूप से वो सात बहनें हैं, लेकिन जब सिक्किम को एनेक्स कर लिया, मतलब अधिग्रहित कर लिया था जब इंदिरा गांधी की सरकार ने चोग्याल से, तो सिक्किम को भी हम लोग जो है पूर्वोत्तर क्षेत्र में ही अब गिनते हैं। उम्मीद है कि सभी राज्यों की राजधानी आपको अच्छे से मालूम हो, क्योंकि कई बिगनर्स हैं ना यहाँ पे फंस जाते हैं, क्योंकि जो स्टेट सर्विसेज है कई बार इनकी राजधानियाँ पूछ लेती है या मैचिंग करवा लेती है और कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैं ऐसे ही बता देता हूँ, अरुणाचल प्रदेश ईटानगर, असम की दिसपुर, मणिपुर की इम्फाल, मेघालय का शिलोंग, मिजोरम का आइजॉल, नागालैंड का कोहिमा और सिक्किम का गंगटोक और त्रिपुरा का अगरतला, ये उनकी राजधानियाँ हैं। ऐसे ही इसको हल्के से देख लीजिएगा, कई बार ये मैचिंग में आ जाता है। पूर्वोत्तर क्षेत्रों में प्रशासन को हम लोग देखें तो पूर्वोत्तर क्षेत्र एक नज़र में हम लोग देखते हैं कि पूर्वोत्तर भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में आठ राज्य आते हैं। यह क्षेत्र भारत की मुख्य भूमि में से सिर्फ 22 किलोमीटर चौड़े गलियारे से जुड़ा हुआ है। जो सिलीगुड़ी गलियारा है उससे जुड़ा हुआ है, उसको चिकन नेक भी कहते हैं, यानी मुर्गे की गर्दन। यानी 22 किलोमीटर का क्षेत्र जो है ना इतना नैरो है कि उस पर अगर कोई कब्जा कर ले तो उसको जो चिकन नेक को, को काट दे तो आठ राज्य जो है हमसे अलग हो जाएंगे मुख्य भूमि से। तो ये एक बड़ी चुनौती है। पूर्वोत्तर भारत के लिए संस्थागत सहायता की बात करें हम लोग तो वर्ष 2001 में पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास विभाग की स्थापना की गई थी। इसे 2004 में पूर्ण मंत्रालय का दर्जा दे दिया गया। पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास विभाग जो है अब पूर्ण मंत्रालय का दर्जा है, इसको कब 2004 में इसको दे दिया गया। पूर्वोत्तर परिषद भारत की क्षेत्रीय योजना बनाने वाली संवैधानिक संस्था है, जिसका गठन पूर्वोत्तर परिषद अधिनियम 1971 के अंतर्गत किया गया था। पूर्वोत्तर क्षेत्र के आठ राज्यों के राज्यपाल और मुख्यमंत्री इस पूर्वोत्तर परिषद के सदस्य होते हैं। इस परिषद के अध्यक्ष केंद्रीय गृह मंत्री और उपाध्यक्ष क्षेत्र विकास मंत्री होते हैं।
अब मिजोरम परिचय देखते हैं। मिजोरम का शाब्दिक अर्थ होता है मिजो लोगों की भूमि। मिजोरम का क्या शाब्दिक अर्थ होता है? मिजो लोगों की भूमि। मिजो एक व्यापक शब्द है जो ल्यूशियई पहले यह ल्यूसई कहलाती थी, लाई मारा हारा पहले जैसे अनेक जनजातियों और कबीलों के लिए प्रयुक्त किया जाता है। ब्रिटिश इलाके इस इलाके को ल्यूसाई हिल्स नाम से जानते थे और यह अठारह सौ पंचानवे में ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा बन गया था। भारत के स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद ल्यूसाई हिल्स, जो बाद में मिजो जिला बना, असम राज्य का एक जिला बन गया था। देखिए, पहले मिजोरम था, असम का एक जिला था। उन्नीस सौ बहत्तर में इसे केंद्र शासित प्रदेश मिजोरम बनाया गया। फिर लगभग दो दशक तक विद्रोह के बाद अठारह सौ संतानवे में पूर्ण राज्य का दर्जा पाकर मिजोरम भारतीय संघ का पूर्ण राज्य बन गया। संस्कृति और धर्म की बात करें तो जनजातीय नृत्य चेराव जैसे बैम्बू डांस, सरल मकई, छई हलम, खुवालम इत्यादि तीन मुख्य त्यौहार पाउलकुट, चपचारकट और मीमकुट हैं। देखिए क्या हुआ था कि ब्रिटेन का शासन आने के साथ ही ईसाई मिशनरियाँ भी आई, जिन्होंने मिजो भाषा की लिपि खोजी और उसकी वर्णमाला का विकास किया। आज मिजोरम की के लगभग सभी गैर यहूदी लोग क्रिश्चियन धर्म अपनाकर ईसाई बन चुके हैं। राज्य की जनसंख्या में सतासी प्रतिशत लोग ऐसे ऐसा कर चुके हैं। मिजोरम की लगभग आठ प्रतिशत जनसंख्या बौद्ध धर्म को मानती है, जिनमें मुख्य रूप से भारत बांग्लादेश सीमा से लगे इलाके के चकमा जनजातीय लोग शामिल हैं। अब मिजो विद्रोह की हम लोग बात करते हैं, जो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ छियासी तक था, भारत सरकार के विरुद्ध था ये। उन्नीस सौ इकसठ में मिजो नेशनल फैमिन फ्रंट एक राजनीतिक दल में परिवर्तित हो गया। इसे मिजो नेशनल फ्रंट यानी एमएनएफ के नाम से जाना गया। इसके अध्यक्ष ललडेंगा थे। ललडेंगा पहले उग्रवादी थे। एमएनएफ ने 28 फरवरी 1966 की रात भारत सरकार के विरुद्ध सशस्त्र विद्रोह छेड़ दिया और अगले दिन 1 मार्च 1966 को उन लोगों ने स्वतंत्र हो जाने की घोषणा कर दी। मिजो विद्रोह करीब 20 साल चलता रहा। इस दौरान एमएनएफ व भारत सरकार एक दूसरे पर ज्यादतियों के आरोप लगाते रहे। 30 जून 1986 को एमएनएफ के नेता ललडेंगा, केंद्रीय गृह सचिव आरडी प्रधान और मिजोरम के मुख्य सचिव ललखामा के बीच भारत के संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत मिजोरम शांति समझौता पर हस्ताक्षर किए गए। इसी के साथ मिजोरम 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को भारतीय संघ का तेईसवां राज्य बन गया। एमएनएफ राज्य में चुनाव जीत गया और ललडेंगा वहां के पहले मुख्यमंत्री बने। तो मिजोरम के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो ललडेंगा थे। क्वेश्चन आने की संभावना तो बहुत कम है, लेकिन ऐसे ही ये सब जानकारियाँ रहनी चाहिए।
मिजोरम मूल मापदंड। मिजोरम का भौगोलिक क्षेत्र इक्कीस हज़ार इक्यासी वर्ग किलोमीटर है। राज्य में ग्यारह जिले हैं, जिन्हें तेईस उप डिवीजनों में बांटा गया है। राज्य में उनतीस ग्रामीण विकास खंड बनाए गए हैं। राजधानी आइजोल में एक नगर पालिका है। 2011 की जनगणना के अनुसार 830 गाँव हैं और राज्य की कुल जनसंख्या दस लाख संतानवे हज़ार दो सौ छः थी। ये बहुत कम है क्योंकि हमारे यहाँ अगर हम लोग देखें तो एक डिस्ट्रिक्ट की जनसंख्या इससे कहीं ज़्यादा है बिहार में। राज्य में प्रति वर्ग किलोमीटर बावन लोग रहते हैं, यानी बहुत विरल समझिए तो वहाँ की आबादी है। शहरी आबादी इक्यावन दशमलव एक एक प्रतिशत है, जो बहुत ज़्यादा है, पचास प्रतिशत से ज़्यादा तो आबादी हो गई शहरी, और सैंतालीस दशमलव आठ नौ प्रतिशत लोग ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ की बात करें तो मिजोरम के पश्चिम में 318 किलोमीटर लंबे सीमा बांग्लादेश से लगती है। पूर्वी दिशा में राज्य की 404 किलोमीटर लंबी सीमा म्यांमार से लगती है। अल्पसंख्यक और पिछड़े इलाके। भारतीय संविधान के छठी अनुसूची के अंतर्गत मिजोरम में तीन स्वायत्त जिला परिषदें एडीसी हैं, जिन्हें लई एडीसी, मारा एडीसी और चकमा एडीसी कहते हैं। लई, मारा और चकमा इन परिषदों में पाई जाने वाली बहुसंख्यक जनजातियों के नाम हैं। लई और मारा जनजातियों के बीच आपसी संबंध होते हैं तथा ये मिजो जनजाति के तहत आती है, जबकि चकमा जनजाति के लोग सांस्कृतिक भाषा और धर्म के मामले में मिजो लोगों से भिन्न हैं। चकमा शरणार्थियों के बारे में आपने काफ़ी कुछ सुना होगा, तो वहाँ से कुछ चीज़ें कोरिलेट हो जाएगी। मिजोरम की अर्थव्यवस्था की बात करें तो मिजोरम कोविड नाइन्टीन महामारी आने से पहले मिजोरम के सकल राज्य घरेलू उत्पाद में निरंतर वृद्धि हो रही थी। वर्तमान मूल्यों के आधार पर 2019-20 में राज्य का सकल घरेलू उत्पाद 26,502 करोड़ का होने का अनुमान है, जो उससे पिछले वर्ष के मुकाबले अठारह दशमलव नौ एक प्रतिशत ज़्यादा था। 2011-12 के मूल्य स्थिर मूल्यों के आधार पर 2011-12 से 2019-20 के वित्तीय वर्षों की अवधि में राज्य के सकल मूल्यवर्धित उत्पाद में औसतन बारह दशमलव छः तीन प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई। सकल राज्य मूल्य संवर्धन में सेवा क्षेत्र का योगदान करीब तैंतालीस दशमलव दो आठ प्रतिशत है। औद्योगिक क्षेत्र का इसमें करीब तीस दशमलव छः चार प्रतिशत योगदान है। ये बहुत अच्छा योगदान है ना, तीस दशमलव छः चार प्रतिशत योगदान है, जबकि बड़ी फैक्ट्रियाँ और उद्योग वहाँ लगभग न के बराबर है। घरेलू मूल्य संवर्धन में कृषि क्षेत्र का योगदान छब्बीस दशमलव जीरो आठ प्रतिशत है। अब कृषि की बात करें तो मिजोरम की अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से कृषि पर आधारित है और राज्य की विशेषकर ग्रामीण इलाकों की जनसंख्या खेती व उससे जुड़ी गतिविधियों पर निर्भर रहती है। मिजोरम में ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देने के उद्देश्य से 2017 से मिशन ऑर्गेनिक वैल्यू डेवलपमेंट योजना चलाई गई है।
इस योजना के तहत तेरह हज़ार हेक्टेयर क्षेत्रों में खेती करने वाले चौदह हज़ार एक सौ चार किसानों को कवर किया गया है और नौ कृषि उत्पाद संगठन एफपीओ व पाँच कृषि उत्पादक कंपनियाँ भी स्थापित की गई हैं। मिजोरम खूबियों को हम लोग देखें तो मिजोरम के पचासी प्रतिशत भाग में वन क्षेत्र हैं और इस दृष्टि से यह भारत का सर्वश्रेष्ठ राज्य है। राज्य में साक्षरता दर इक्यावन दशमलव पाँच आठ प्रतिशत है, जो देश में तीसरी सबसे ज़्यादा दर है। सब इससे ज़्यादा साक्षर केरल और लक्षद्वीप में है। इससे ज़्यादा साक्षर से केवल केरल और लक्षद्वीप है। तो मिजोरम में क्या देखते हैं हम लोग कि पचासी प्रतिशत भाग में वन क्षेत्र हैं और यहाँ की जनसंख्या को छोड़िए, जनसंख्या हम लोग देख चुके हैं। यहाँ का जो साक्षरता है वो इक्यानवे दशमलव पाँच आठ प्रतिशत है। 2011 की जनगणना के अनुसार मिजोरम में 1000 पुरुषों के मुकाबले 975 महिलाएँ हैं। राज्य के दक्षिण भाग में तेल और प्राकृतिक गैस के भंडार भी मिले हैं। यह क्षेत्र म्यांमार के अकड़ा अराकान से लगा हुआ है और अभी म्यांमार का समस्या तो आप देख ही रहे हैं। राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान यानी एन आई एस ई के आकलन के अनुसार राज्य के लगभग 9.09 गीगावाट ऊर्जा का उत्पादन किया जा सकता है। देश के बाँस भंडार में मिजोरम का योगदान 14 प्रतिशत है। अब देखिए, बहुत चर्चित हम लोग कलादान के बारे में देख लेते हैं। कलादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट परिवहन परियोजना। देखिए, चिकन नेक से ना बहुत समस्या है कि कोई चिकन नेक को अगर काट दे तो 22 किलोमीटर का अगर सिलीगुड़ी सिलीगुड़ी गलियारा कट जाता है तो भारत की मुख्य भूमि अलग हो जाएगी नॉर्थ ईस्ट से। तो इसलिए कलादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट परिवहन शुरू किया गया है। तो भारत सरकार की कलादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट परिवहन परियोजना से पश्चिम बंगाल के हल्दिया बंदरगाह को म्यांमार के सिफले बंदरगाह से जोड़ा जा रहा है, जो बाद में मिजोरम के दक्षिण भाग वाले बंदरगाह से होते हुए भारत में पहुंचेगी। देखिए, इससे काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो कम हो जाएगा परिवहन और उससे अदर फायदे भी हैं जिसको हम लोग फिर कभी किसी क्लास में देखेंगे। संस्कृति के माध्यम से विकास को हम लोग देखते हैं तो परिचय देखते हैं। तो पूर्वोत्तर क्षेत्र के आठ राज्य आदिकाल से भारत के अखंड और अभिन्न अंग रहे हैं। इस क्षेत्र के चारों तरफ बांग्लादेश, म्यांमार, तिब्बत, चीन इत्यादि जैसे कई देश हैं। पूर्वोत्तर क्षेत्र का दो लाख बासठ हज़ार दो सौ तीस वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल भारत का लगभग आठ प्रतिशत है। सांस्कृतिक संबंध और समृद्ध खजाना की बात करें हम लोग तो पाश्चात्य चिंतन से प्रभावित बहुत से बुद्धिजीवियों जिन्हें मंगोलाइड, मंगोल प्रजाति के नाम से पहचानते हैं, वे उस काल में किरात कहलाते थे। यजुर्वेद और अथर्ववेद में दोनों में किरात समुदाय का उल्लेख है। अरुणाचल प्रदेश के बहुत बड़े हिस्से में बौद्ध अनुयायी रहते हैं। तवांग में मोनपा सिरदुपकेन महायान बौद्ध मार्ग को मानते हैं तथा दिबांग जिले में खामपटी सिगफो हिनायान बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं। आदि कथाओं के अनुसार विश्व की रचना केयुम शब्द से हुई है। संभवतः दलाई लामा पद्ममणि ही संत पद्म संभव थे।
640 ईस्वी में युवराज गोम्पा ने उत्तरी बर्मा और पश्चिमी चीन के हिस्सों तक अपना साम्राज्य फैला लिया था। देखिए, एक चीज़ मैं बताता हूँ कि दलाई लामा कोई नाम नहीं है, ये एक पदवी है, एक पद है, ठीक है ना। तो जो दलाई लामा की संख्या है ना, वही चीज़ है, हमेशा दलाई लामा को चुना जाता है। अभी जो दलाई लामा है ना, वो अपने अगले दला, दलाई लामा को वो चुनेंगे, यानी कि उन, उनका अवतार होगा। पूर्वोत्तर भारत का वृद्धि संचालक, तो पूर्वोत्तर विशेष ढांचागत विकास योजना है जो पूरी तरह से केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित है। उद्यमियों की उद्यमियों की प्रथम पीढ़ी को मदद देने के लिए विशेष रूप से पूर्वोत्तर विकास वित्त निगम योजना अवसर बनाई गई है। एक्ट ईस्ट नीति के तहत सड़क और राजमार्ग बनाकर, हवाई संपर्क बढ़ाकर, रेल नेटवर्क का विस्तार कर, व्यापार मार्गों को खोलकर तथा सीमा पर व्यापार के लिए ढांचागत सुविधाएँ बनाकर क्षेत्र के संपूर्ण विकास पर जोर दिया गया है। समूचे पूर्वोत्तर के नौ शहरों अगरतला, गुवाहाटी, इम्फाल, कोहिमा, नामची, गंगटोक, पासीघाट, ईटानगर और आइजोल को स्मार्ट सिटी घोषित किया गया है। पूर्वोत्तर क्षेत्र में विकास को हम लोग देखें तो पूर्वोत्तर क्षेत्र में कुल आठ राज्य हैं: अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा और सिक्किम। इस क्षेत्र का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल दो लाख बासठ हज़ार दो सौ तीस वर्ग किलोमीटर है। यह समूचे देश के भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग nine point one two percent है। पूर्वोत्तर क्षेत्र की कुल आबादी 4.6 करोड़ से ज़्यादा है। क्षेत्र का लगभग पैंतीस प्रतिशत पैंतीस प्रतिशत भाग मैदानी है। बस पैंतीस प्रतिशत भाग जो है वो मैदानी है। असम के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का चौरासी दशमलव चार चार प्रतिशत हिस्सा मैदानी है। शुद्ध बुआई क्षेत्र के लिहाज से असम चौंतीस दशमलव एक दो प्रतिशत पहले और त्रिपुरा तेईस दशमलव चार आठ प्रतिशत दूसरे स्थान पर है। क्षेत्र में सबसे कम शुद्ध बुआई क्षेत्र अरुणाचल प्रदेश में है। उसको पहले नेफा बोलते थे, अब नेफा का नाम अरुणाचल प्रदेश है और इसको राज्य का दर्जा मिला हुआ है। फसल तीव्रता पर गौर करें तो त्रिपुरा एक सौ छप्पन दशमलव पाँच प्रतिशत पहले, मणिपुर एक सौ बावन दशमलव एक प्रतिशत दूसरे, मिजोरम एक सौ छत्तीस दशमलव तीन चार प्रतिशत तीसरे और असम एक सौ तेईस दशमलव पाँच नौ प्रतिशत चौथे स्थान पर है। पूर्वोत्तर क्षेत्रों में लगभग 16 लाख हेक्टेयर भूभाग पर झूम खेती होती है। इस क्षेत्र में सालाना 2000 मिलीमीटर वर्षा होती है, जो देश के कुल बारिश का लगभग 10 प्रतिशत है। बहुत ज़्यादा बारिश है ये। क्षेत्र की मिट्टी अम्लीय या अत्यंत अम्लीय होने के कारण कार्बनिक तत्वों से भरपूर है। क्षेत्र में जोतों का आकार एक दशमलव एक पाँच हेक्टेयर के राष्ट्रीय औसत की तुलना में एक दशमलव छः नौ हेक्टेयर है। देखिए, यहाँ पे दो तरह का डेटा आपको मिल गया कि क्षेत्र में जोतों का आधार क्या है, तो एक दशमलव एक पाँच हेक्टेयर औसत है, राष्ट्रीय औसत है, उससे ये ज़्यादा है, एक दशमलव छः नौ हेक्टेयर है, ठीक है ना।
क्षेत्र में उर्वरकों का उपयोग भी बहुत ही कम, लगभग 11 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। अरुणाचल प्रदेश में यह सबसे कम 2.7 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और मणिपुर में सर्वाधिक 72 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। कृषि भूमि के रूप में धान पर आधारित है। सिक्किम इसका अपवाद है, जहां मुख्य फसल मक्का है। सिक्किम का मुख्य फसल क्या है? मक्का है। सिक्किम काफ़ी ठंडा एरिया है, देखिए ऊंचाई पर है। सिक्किम की राजधानी है गैंगटॉक। इसी को इंदिरा गांधी ने चोग्याल से भारत में इंटीग्रेट कर लिया था। पूर्वोत्तर क्षेत्र का कायाकल्प, तो अरुणाचल प्रदेश के अरुणाचल प्रदेश में मुख्य कुछ भौगोलिक क्षेत्रफल का सिर्फ दो प्रतिशत हिस्सा शुद्ध बुआई का क्षेत्र है। मिजोरम और मणिपुर में यह दस प्रतिशत से कम है तथा नागालैंड और मेघालय में तेरह प्रतिशत है। पूर्वोत्तर के कुल कृषि योग्य क्षेत्र का अठहत्तर प्रतिशत भाग असम में है। कुल फसल क्षेत्र में से औसतन चौहत्तर प्रतिशत में अनाजों की खेती होती है। भारत में कुल क्षेत्र कृषकों में छोटे और सीमांत किसानों का हिस्सा उनसठ प्रतिशत है, जबकि लेकिन पूर्वोत्तर क्षेत्रों में यह अरुणाचल प्रदेश में पैंसठ प्रतिशत से लेकर मणिपुर और नागालैंड में चौरासी प्रतिशत तक है। पूर्वोत्तर में बागवानी और पशुपालन क्षेत्र को लें तो एक अनुमान के अनुसार अनुसार क्षेत्रों में फलों की ग्यारह दशमलव दो जीरो प्रतिशत और सब्जियों की चौदह दशमलव आठ एक प्रतिशत सालाना चक्रवृद्धि विकास दर दर्ज की गई है। ये काफ़ी अच्छी है। क्षेत्रों में सर्वाधिक सतहत्तर दशमलव पाँच छः प्रतिशत मवेशी सबसे बड़े राज्य असम में है। इसके बाद त्रिपुरा में सात दशमलव चार एक प्रतिशत और मेघालय में छः दशमलव सात चार प्रतिशत का स्थान है। सिक्किम में नाइन्टी प्रतिशत, मिजोरम में तैंतीस प्रतिशत और नागालैंड में पंचानवे प्रतिशत में संकर मवेशियों का अनुपात राष्ट्रीय औसत से भी ज़्यादा है। राष्ट्रीय स्तर पर दूध उत्पादन में इकतालीस प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। वर्ष 2012-13 में पूर्वोत्तर में दूध का कुल उत्पादन देश में उत्पादन का महज 0.93 प्रतिशत था। क्षेत्र में हर एक व्यक्ति के लिए दूध की उपलब्धता प्रतिदिन छियासी ग्राम है। यह दो सौ निन्यानवे ग्राम प्रतिदिन के राष्ट्रीय औसत से का सिर्फ उनतीस प्रतिशत है, बहुत कम है। गौरतलब है कि भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने प्रति व्यक्ति रोजाना 220 ग्राम दूध उपभोग की सिफारिश की है। तो देखिए कई सारे जो क्वेश्चन होते हैं ना ऑब्जेक्टिव, वो यहीं पे छुपे होते हैं, ठीक है। इसको ढूंढ ढूंढ के निकालिए, जैसे राष्ट्रीय औसत जोतों का कितना है, बांस कितना प्रतिशत नॉर्थ ईस्ट में होता है, और इसके अलावा जो आईसीएमआर ने प्रति व्यक्ति रोजाना दूध की खपत कितनी जो है वो बताई है, तो ये सब जो है, और भारत में उपलब्ध कितना है, तो ये सब बहुत अच्छे प्रश्न बनते जाते हैं। अब बात करते हैं दीर्घावधि शांति और विकास। तो पूर्वोत्तर में क्रियान्वयन agency make in north east अर्थात दक्षिण पूर्व एशिया के साथ पूर्वोत्तर क्षेत्र के व्यापार और को और बढ़ाने की ज़रूरत है।
म्यांमार और बांग्लादेश के साथ व्यापार में कच्चे माल का कारोबार मुख्य है। उदाहरण के तौर पर मेघालय बांग्लादेश को स्टोन बोल्डर्स, लाइमस्टोन, चूना पत्थर और बागवानी उत्पाद निर्यात करता है। केंद्र सरकार के प्रत्येक मंत्रालय को अपने बजट का कम से कम 10 प्रतिशत पूर्वोत्तर क्षेत्र को खर्च करना पड़ता है। नागालैंड विधानसभा में 18 फरवरी 2021 को ही दशकों पुराने नागा राजनीतिक विवाद को निपटाने के बारे में चार सूत्रीय प्रस्ताव पारित किया गया है। केंद्र सरकार नागा वार्ताकारों के साथ अलग अलग दो विचार विमर्श जारी रखे हुए हैं। पहली वार्ता उन्नीस से एनएसएसएन के साथ चल रही है और दूसरी वार्ता राजनीतिक ग्रुपों एन एन पी जी के साथ 2017 से जारी है, जिसमें सात ग्रुप शामिल हैं। खूबियाँ की हम लोग बात करें तो ब्लू माउंटेन यानी फुआगपुई मिजोरम, पलक लेक मिजोरम, माजुली नदी असम जैसे आकर्षक पर्यटक स्थल हैं। माजुली जो है वो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, एशिया का तो है ही, बाकी मैं और अपडेट कर दूँगा। अनूठे रिवाज, अब उसको माजुली को डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दे दिया गया है। अनूठे रिवाज और परंपरा वाली जनजाति संस्कृति है। अनेक टी एस्टेट यानी चाय बगान है। पूर्वोत्तर क्षेत्र में काफ़ी अच्छा स्त्री पुरुष समानता सूचकांक है। स्थानीय लोगों में हथकरघा और बुनकरी प्रसिद्ध है, अच्छा करते हैं वो लोग। पनबिजली परियोजनाओं के लिए लाइमस्टोन, चूना पत्थर और पानी की प्रचुर मात्रा में उपलब्धि है। सुरक्षित एवं स्वस्थ तथा प्रदूषण मुक्त वातावरण है। खामियां देखें तो पर्यटन संबंधी मूलभूत सुविधाएँ बहुत सीमित सीमित हैं। कुशल और अकुशल श्रमिकों का अभाव है। मानसून के दौरान बाढ़ और भूस्खलन के कारण इस क्षेत्र में पहुँचना बेहद मुश्किल हो जाता है। परियोजनाओं के कार्यान्वयन कार्यान्वयन में देरी के कारण विकास प्रक्रियाएँ पिछड़ जाती है। राज्य तक पहुँचने के मार्ग अवरुद्ध रहते हैं। अवसर देखें तो हथकरघा उद्योग का विकास, वर्षा के मौसम में राज्य के उन भागों तक पहुँचने की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए बाढ़ नियंत्रण व्यवस्था करना जिन्हें पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित किया जा सकता है। मौजूदा पर्यटन सर्किटों से संपर्क विकसित करना और नए सर्किट विकसित करना। बुनियादी सुविधाएँ और आने जाने की सुविधाओं में सुधार करके व्यापार में वृद्धि की जा सकती है। बात करते हैं पूर्वोत्तर में शिक्षा की, तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 एनईपी ने यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का मकसद इक्कीसवीं सदी के भारत की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए शिक्षा प्रणाली में बड़े पैमाने पर बदलाव करना है। विश्व विकास रिपोर्ट 2019 में शिक्षा के क्षेत्र में वैश्वीकरण की रणनीति के तहत तीन सुझाव दिए गए थे। पहला, हमें ऐसे कौशल पर ध्यान देने की ज़रूरत है जिनकी मांग ज़्यादा है। साथ ही ग्रामीण इलाकों और वंचित समुदाय में निवेश करना चाहिए और हमें अपने कार्यक्रमों में ऊँचे स्तर की बौद्धिक एवं सामाजिक व्यवहारिक सामग्री को शामिल किया जाना चाहिए। मिजोरम और या त्रिपुरा के गाँव, किसी गाँव के कॉलेज में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को रोज़गार व कामकाज की मौजूदा स्थिति या देश और दुनिया के बाकी हिस्सों के सांस्कृतिक ढांचे आदि से परिचित होना चाहिए। पूर्वोत्तर क्षेत्र की की शिक्षा प्रणाली में एकीकरण से जुड़े कौशल को भी शामिल किया जाना चाहिए। हमारी शिक्षा नीति के तहत यहाँ रहने वालों के लिए ऐसी शैक्षणिक कार्यक्रम होना चाहिए ताकि उनके पास चीज़ों को देखने का समग्र नज़रिया हासिल हो सके और ज्ञान के अलग अलग स्रोत भी उपलब्ध हों। इस लिहाज से राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कारगर है। चलिए, ये तो थ्योरेटिकल बातें हैं, लेकिन प्रैक्टिकली जो कुछ बातें हैं उसको मैं बता दूँ कि जो हमारा जो नज़रिया होता है ना एज ए होल, वो बहुत अजीब है नॉर्थ ईस्ट के लोगों के प्रति। हम उन लोगों को क्या कह के बुलाते हैं, चिंकी कह के बुलाते हैं, उनके साथ भेदभाव करते हैं और बहुत तरह का उनके साथ जो है हम लोग भेदभाव करने, करते हैं, तो ये सही नहीं है। एक देश के रूप में अगर हमें विकसित होना है तो हमें सबको साथ लेकर ही चलना होगा। स्थानीय जगहों को ध्यान में रखते हुए कुछ भी, कुछ पहलों की जा सकती है, खासतौर पर लुक ईस्ट तथा एक्ट ईस्ट की सरकारी नीतियाँ को ध्यान में रखते हुए यह पहल की जा सकती है। दो दशकों में पहले यूनेस्को ने जैक डेलर्स की अध्यक्षता में एक रिपोर्ट तैयार की थी। इसका शीर्षक था learning the treasure within for the international commission on education for the twenty first century. इक्कीसवीं सदी के लिए शिक्षा से जुड़ी अंतर्राष्ट्रीय आयोग के सुझाव। इस रिपोर्ट में दुनिया भर में शिक्षा के लिए एकीकृत दृष्टिकोण अपनाने की बात कही गई है। अब बात करते हैं अनुवाद, विश्व को समझने का एक माध्यम। तो हमारी भाषाएँ कई स्रोतों से निकलती है। ये हैं संस्कृति, इतिहास, धर्म, आस्था, भूगोल, स्थलाकृति और अन्य। यदि किसी व्यक्ति को बसनेत जेठा कहा जाता है तो इसका शाब्दिक अनुवाद होगा पैदा हुआ पहला बेटा या यहाँ तक कि पहला भाई बसनेत, जो हास्यपद लगता है। चलिए, दार्जिलिंग के प्रत्येक नागरिकों के लिए तुरंत पहचाने जाने वाला सीआरपी शब्द जिले के बाहर के किसी भी व्यक्ति के लिए अस्पष्ट है। 24 भाषाओं में दिया जाने वाला साहित्य अकादमी पुरस्कार आज भी देश के सबसे प्रतिष्ठित साहित्यिक पुरस्कारों में से एक है। इसका भारतव्यापी नेटवर्क है और इसका इतिहास उन्नीस सौ चौवन से है। अकादमी विशाल परिमाण में रचना करने वाली संस्था भी है। इसकी वेबसाइट बताती है कि यहाँ हर रोज़ 19 घंटों में एक पुस्तक प्रकाशित करती है। अब देखते हैं हम लोग सुरों की मधुर विविधता को देखते हैं। तो असम की बात करें तो असम की आधुनिक संगीत परंपरा अठारह सौ तिरासी ईस्वी में शुरू हुई थी, जब सत्यनाथ बोरा ने असमिया गीतों की पहली पुस्तक गीतावली प्रकाशित की। बीसवीं सदी के प्रारंभ में अंबिका गिरी राय चौधरी जन्म गिरी राय चौधरी जन्म अठारह सौ पचासी ने राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत संगीत रचनाओं से असम के आधुनिक संगीत के क्रांतिकारी रुझान का प्रारंभ किया। ज्योति प्रसाद अग्रवाला 1903 से उन्नीस सौ इक्यावन, पार्वती प्रसाद बरुआ 1904 से उन्नीस सौ चौंसठ और विष्णु प्रसाद राभा 1909 से उन्नीस सौ उनहत्तर जैसी विभूतियों ने असम की ब्रह्मपुत्र घाटी में आधुनिक संगीत का एक अपना विशिष्ट घराना प्रारंभ किया। ज्योति प्रसाद जी ने ही इस क्षेत्र में आधुनिक संगीत की नींव रखी और फिल्मों को एक उद्योग की तहत तरह चलाने की शुरुआत की। अद्भुत प्रतिभाशाली डॉक्टर भूपेन हजारिका जन्म 1926 के आगमन के साथ ही संगीत, असम के संगीत उद्योग का सबसे गौरवशाली अध्याय प्रारंभ हुआ। 1980 के दशक तक वे असम के संगीत क्षितिज पर छाए रहे और उनके गीत असम के पहाड़ों, घाटियों में गूंजते रहे, सबका मन मोहते रहे। डॉक्टर हजारिका के संगीत की नूतन शैली और राष्ट्रीय भावनाओं तथा पाश्चात्य धुनों सहित आधुनिक संगीत में रचे बसे उनके गीतों ने असम के संगीत को राज्य की सीमा से बाहर निकालकर देश विदेश तक पहुंचा दिया। श्रेष्ठ संगीतकारों में खगेन महंता, ब्रजेन बड़ुआ, दीपाली बोर ठाकुर, हेमंत दत्ता, ज्योतिष भट्टाचार्य, पुलोक बनर्जी, कुला बड़ुआ और जीतू तपन आदि शामिल हैं। पेपोन संगीत जगत के तेज़ी से उभरते कलाकार हैं। उन्होंने नया प्रयोग करते हुए लोक संगीत और इलेक्ट्रॉनिक संगीत को मिलाकर एक नई शैली फोकट्रॉनिक विकसित की। लोकप्रिय असमी गायक संगीतकार जाय बरुआ के संगीत को कांस फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ साउंड ट्रैक के से पुरस्कार से सम्मानित animation film fantasy of companionship between human and inanimate के संगीत में शामिल किया गया। लूसिड रिसेस गुवाहाटी का, का एक अल्टरनेटिव मेटल रॉक बैंड है जो दो भाइयों सिद्धार्थ और अमिताभ बरुआ द्वारा 2004 में बनाया गया था। यह बैंड भारत के सबसे अच्छे मेटल बैंडों में से माना जाता है। इसने 2011 में टोटो अवार्ड फॉर म्यूजिक जीता। असम के अन्य प्रमुख रॉक बैंड हैं एस्केपे वोलोसियो, हुओरेनी, सेलेस्टियन डूम तिपरासा और रंपाजी। शिव सागर के 19 वर्षीय संगीतकार तन्मय क्रिप्टेन क्षेत्र के rhythm and blues R and B संगीत के साथ प्रयोग करने वाले प्रारंभिक संगीतकारों में एक हैं। अनुराग सैकिया उम्र बत्तीस वर्ष, चेन्नई की स्वर्णभूमि एकेडमी ऑफ म्यूजिक से प्रशिक्षित हैं। इस समय वे असम और बॉलीवुड के सम्मानित संगीतकार माने जाते हैं। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार रजत कमल पाने वाले ये सबसे कम उम्र के संगीतकार हैं और उन्हें गैर फीचर फिल्म जुग दृष्टा के लिए प्रदान किया गया था। चलिए एक छोटे से ब्रेक के बाद जो है हम लोग मेघालय, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश आदि का शुरुआत करेंगे। तो चलिए तीस तीस मिनट का सेशन रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ज़्यादा लंबा सेशन में लोगों में को देखने में बड़ी बोरियत होती है। तो चलिए अभी यहीं पे रख के थोड़ा ठहर के अगले चैप्टर पे चलते हैं।